Hi everyone, welcome to my channel. एक बार फिर से Succulent शॉपिंग हॉल लेके आई हूँ। Plant Orbit पे Raksha Bandhan Sale चल रही है। काफ़ी सारे Succulent के प्राइस ड्रॉप हुए हैं। तो मेरी कुछ विश लिस्ट Succulent थी, जैसे ही उनका प्राइस ड्रॉप हुआ मैंने तुरंत ऑर्डर प्लेस कर दी थी। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सी Succulent मैंने ख़रीदी है। नाम और प्राइस दोनों स्क्रीन में मैं ऐड कर दूँगी। तो नॉर्मल टाइम पे जो Succulent हम ख़रीदते हैं सेल में सेम वैसा ही मिल पाता है या नहीं, इस वीडियो से आप जान पाएंगे। तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। ज़्यादातर प्राइस ड्रॉप वाले प्लांट ही मैं ख़रीदी हूँ। तो पहला जो प्लांट है वो है बूरोस टेल और इसका जो प्राइस है वो है फिफ्टी रुपीज़ विथ रूट जो है ये प्लांट मुझे रिसीव हुआ है। काफ़ी हेल्दी प्लांट है, फिफ्टी रुपीज़ में मुझे ये काफ़ी सही लगा। नेक्स्ट है ग्रेप्टोवेरिया टिटूबंस, छोटा सा प्लांट है, विथ रूट है, प्लांट काफ़ी हेल्दी है, तो फिफ्टी रुपीज़ में ये भी काफ़ी सही है, आप इन्हें भी ख़रीद सकती हैं। तो इन्होंने एक पैकेट में दो प्लांट भेजे हैं। और नेक्स्ट जो प्लांट है ये है जेड। जेड की जो प्राइस वो फिक्स थी, फिफ्टी रुपीज़ की ही थी, बट इमेज में थोड़ी छोटी-छोटी कटिंग शो की थी। ये प्लांट थोड़ा बड़ा है। इनकी लीफ आप देखें थोड़ा सा ड्राई लग रहा है, बट ये पूरी तरीके से ड्राई नहीं हुआ है। मैच्योर्ड प्लांट है, रूट काफ़ी हेल्दी है, बट आपको ध्यान रखना है कि ऐसे प्लांट को जब आप रिपोर्ट करते हैं ना, तो साथ ही साथ आप इनमें वाटरिंग ना करें, दो तीन दिन बाद वाटरिंग करें। नेक्स्ट है ये रूबी नेकलेस, और इन्होंने जो है दो तीन कटिंग मुझे भेजी है और सारे कटिंग्स में रूट है, काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में रूट है और इन्होंने जो है प्लांट भी काफ़ी हेल्दी भेजे हैं। तो फिफ्टी रुपीज़ में ये प्लांट मुझे काफ़ी सही लगा। अगर आपके विश लिस्ट में है तो आप इन्हें ख़रीद सकते हैं। नेक्स्ट जो है ये है मून स्टोन और इसका नॉर्मली प्राइस नाइन्टी नाइन रुपीज़ का था, बट सेल में मुझे ये फिफ्टी रुपीज़ में मिले हैं। तो रूट के साथ में ये बड़ा प्लांट है, टीटू बंस की तरह छोटा सा नहीं है, उसके डबल साइज़ का है ये, काफ़ी अच्छा है ये फिफ्टी रुपीज़ में। तो अगर आप इन्हें ख़रीदना चाहते हैं तो आप बिल्कुल भी ख़रीद सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है ये है क्रेसुला ओवाटा गोलम। दूर से देखने से बड़ा प्लांट काफ़ी हैप्पी हुई थी मैं, बट जब मैंने ध्यान से इसको देखी तो देखिए इसमें रूट नहीं है, साथ ही इसकी स्टेम में ये वाइट वाइट फंगस लग चुका है और इसकी स्टेम भी काफ़ी वाटरी हो गई है, शायद ये रोट हो चुका है। तो इसकी मैं कटिंग करूँगी, उसके बाद मैं देखूँगी कि इसमें रूट आने के चांसेस है या नहीं, उसके बाद ही रिपोर्ट करना है।
तो नेक्स्ट जो प्लांट है ये है लक्ष्मी कमल और इसकी हालत आप देख सकते हैं, काफ़ी बुरी तरीके से ये प्लांट डैमेज हुआ है। इसमें पहले से ही रूट नहीं था, जो भी रूट था वो ख़राब हो चुका है। तो इसको अच्छे से क्लीन करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए इसमें रूट है ही नहीं, कुछ बचा ही नहीं है। तो इसे मैं एज इट इज़ रख दूँगी, अगर बाद में इसमें रूट अगर ग्रो होती है तभी मैं इसको रिपोर्ट करूँगी। और बाकी ये प्लांट जो है मुझे डैमेज ही रिसीव हुआ है। नेक्स्ट है ये ओरबिया सेमोटा, ऐसा कुछ नाम है, काफ़ी लंबा चौड़ा नाम है। ये फ्लावर ड्राई हो चुकी है और इसकी देखिए स्टेम से ये साइड की ग्रोथ हुई है। तो फिफ्टी रुपीज़ में ये काफ़ी अच्छी मुझे मिली है। नॉर्मली इसका सेवेंटी रुपीज़ का प्राइस था, बट सेल में मुझे ये फिफ्टी रुपीज़ में मिला है। अगर आप इन्हें परचेज़ करना चाहते हैं तो आप ज़रूर इन्हें बाय करें, क्योंकि इनकी एक एक स्टेम को आप अलग से भी लगा सकते हैं। ये काफ़ी जल्दी इनमें रूट आ जाती हैं। नेक्स्ट है ये रेड कैम्पफायर और इसका प्राइस भी फिफ्टी रुपीज़ है। दो स्टेम के साथ विथ रूट मुझे ये काफ़ी अच्छी लगी और आप देख सकते हैं ये काफ़ी हेल्दी है। इसकी सारे लीव्स जो है ग्रीन है और काफ़ी बड़ा प्लांट है, ऐसा नहीं है छोटा सा नहीं है, ये कैमरा में प्रॉपर ही दिख रहा है, ये काफ़ी बड़ा साइज़ का है। नेक्स्ट है ये टूथ, टाइगर्स टूथ ऐसा कुछ नाम है इसका। इसकी बनावट जो है वो काफ़ी मुझे प्यारी लग रही थी। मैंने सोचा फिफ्टी रुपीज़ में ये छोटा सा प्लांट देंगे, छोटा ही है बट साथ में बेबी प्लांट है, विथ रूट है, काफ़ी सही है। तो सारा ये जो मुझे सेल में जो भी मुझे आज रिसीव हुआ है उसमें से दो प्लांट को छोड़ के बाकी सारे प्लांट मुझे सही मिले हैं, अच्छे मिले हैं। अगर आपको इन किसी प्लांट में से कोई ख़रीदना हो तो आप ज़रूर ख़रीदें। और साथ ही इनके बॉक्स में एक ये कार्ड था जो किस तरीके से हम इन्हें ट्रीट कर सकते हैं, पोटिंग सॉइल कैसे हमें बनाना है, ये सारे इसमें लिखी हुई हैं। बट फिर भी मैं अपने पोटिंग सॉइल किस तरीके से मैं बनाऊंगी, कैसे रिपोर्ट करूंगी, इसकी वीडियो मैं इस वीडियो के अंत में अटैच कर दूंगी, तो आप वो भी वॉच आउट कर सकते हैं। अभी तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसी और वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.